जय हिंद दोस्तों। अभी आपकी क्लास में सांख्यिकी चल रहा था। सांख्यिकी ही कह सकते हैं। सांख्यिकी में कोई सब टॉपिक तो अभी स्टार्ट भी नहीं किए हैं। जैसे सांख्यिकी में अगर सब टॉपिक की बात की जाए तो माध्य, माध्यिका, बहुलक, तोरण, ये चार चीज़ मेन है। उसके बाद प्रायिकता भी सांख्यिकी का ही पार्ट है। ऐसा नहीं कि प्रायिकता अलग से आता है, लेकिन मेनली हम लोग के दिमाग में ये फिट रहता है कि माध्य, माध्यिका और बहुलक। तो माध्य, माध्यिका, बहुलक पढ़ने से पहले आपको वर्ग के बारे में जानना है, वर्ग चिन्ह के बारे में जानना है, संचयी बारंबारता कैसे निकालते हैं ये जानना है। अगर कभी ज़रूरत पड़ गया मिलान चिन्ह तो वो आपको आना चाहिए कि मिलान चिन्ह कैसे निकलता है। इन सब चीज़ों की जानकारी लेना ज़रूरी है। और क्लास तो भले ही नाइन्थ का है, ठीक है, जैसा कि थंबनेल में भी आपको पता चल जाएगा कि लिखा हुआ रहता है नाइन्थ, लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ नाइन्थ के लिए ज़रूरी है। जो भी बच्चे इसको टेंथ का देख रहे हैं, जो टेंथ के विद्यार्थी, उसके लिए भी उतना ही ज़रूरी है, उसके लिए भी उतना ही ज़रूरी है, उतना ही ज़रूरी है। जैसे जैसे कोई आठवां क्लास के बच्चा कहे कि हमको वर्गमूल या घनमूल सीखना है, तो वर्गमूल और घनमूल तभी आप सीख पाइएगा जब आपको जोड़ घटाव गुना भाग लघुत्तम ये सब आता है। आप जोड़ घटाव गुना भाग लघुत्तम महत्तम सीख ले बिना डायरेक्ट कहोगे वर्गमूल सिखा दीजिए तो पॉसिबल नहीं है। सेम उसी तरह से दसवां के सांख्यिकी आप तभी समझ पाइएगा, क्लास टेंथ का जो statistics है वो आप तभी समझ सकते हो जब आप नाइन्थ के statistics सही तरीके से कमांड कर लें। अब अगर नाइन्थ में आपको प्रॉब्लम है, नाइन्थ में ही डाउट है, तो जाहिर सी बात है कि टेंथ में तो पक्का दिक्कत रहेगा। टेंथ में तो दिक्कत ही दिक्कत रहना है, कोई सवाल ही नहीं उठता है कि टेंथ में आपको मतलब पूरा एकदम क्लियरिटी हो जाएगा, या तो फिर टेंथ में नाइन्थ वाला कवर करो, यही हो सकता है। तो <clears throat> लास्ट क्लास में हम क्या बताए थे, इसमें हम एक बार टिक लगाते हैं, हाँ संचय बारंबार। तो आज थोड़ा सा चेंज करेंगे। आज जो हम बतलाएंगे वो फिक्स है कि class 9th के लिए, अभी जो बताएंगे ये क्लास टेंथ के लिए नहीं, हम पहले ही बता देते हैं। अभी जो हम बताएंगे वो सिर्फ class 9th के लिए, सिर्फ class 9th के लिए। अभी जो हम बताएंगे बार बार करें कि ये सिर्फ class 9th के लिए, ये टेंथ के लिए यूज़फुल नहीं है। चाहो तो देख सकते हो टेंथ वाले।
ऐसे नॉर्मली हम बोलते हैं कि सांख्यिकी टेंथ वाला भी देख लो, लेकिन नहीं नहीं, अभी वाला ज़रूरत नहीं है आपके लिए जो टेंथ क्लास के बच्चे हैं, क्योंकि अभी आयत चित्र चलेगा। आज का टॉपिक है आयत चित्र। निम्न का आयत चित्र लिखें। Question number first, class interval और नीचे फ्रीक्वेंसी। जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास और लास्ट में पचास से साठ। पाँच, आठ, बारह, बीस, दस, छः। इसका आयत चित्र बनाना है। ध्यान देना है कि करना क्या हमको, आयत चित्र। आयत चित्र मतलब जो चित्र बनाओगे वो लगवे करेगा आयत जैसा। जो भी आप बनाओगे वो लगेगा आयत की तरह। आयत चित्र का मतलब है कि आपको आयत के जैसा वो लगेगा, तो आपको आयत जैसा बनाना है। वही जो चित्र होगा वो आयत चित्र होगा। Wait a minute, class interval, इसको ध्यान रखना है कि वर्ग अंतराल हमेशा नीचे रखेंगे, हमेशा वर्ग अंतराल नीचे रखना है, वर्ग अंतराल नीचे रहेगा। कितना होगा वर्ग अंतराल वो देखते हैं, वर्ग अंतराल कितना है। जीरो से लेके दस तक, हाँ बोलेंगे जीरो और थोड़े दूरी पे लिखेंगे दस। ध्यान रखना है कि हमको हाईएस्ट साठ तक जाना है, तो उतने लेंथ लेके चलेंगे जब मैं वहाँ तक पूरा हो जाए। दस है, फिर दस के बाद बीस, बीस से लेके तीस, फिर तीस से लेके चालीस, चालीस से लेके पचास और पचास से लेके साठ तक पहुँच गए। इधर बारंबारता लिखना है, इधर बारंबारता लिखना, हाईएस्ट बारंबारता कितना है इसमें, बीस। तो प्रयास करना है कि दो तीन चार करके लेके चलें, दो दूनी चार, छः, दो छक्के आठ, दो पच्चे दस, दो छक्के बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, दो नौ अठारह और दो दहे के बीस, सबसे हाईएस्ट। जीरो से जो दस है उसकी बारंबारता कितना है, पाँच। तो जीरो से दस है जैसा स्टार्ट हो गया, बारंबारता है पाँच, तो पाँच कहाँ मिलेगा, चार और छः के बीच में हो गया। फिर दस से बीस की बारंबारता आठ है, तो दस से लेके बीस तक इसको आठ तक उठाना है, आठ एकदम सटल होना चाहिए, इससे फर्क नहीं, आठ यहाँ तक हो गया। उसके बाद है कि बीस से लेके तीस तक, बारह तक, तो बीस से लेके तीस तक है तो यही लेके चलेंगे, ठीक है, यही रहेगा बीस से तीस। कहाँ तक जाना है, बारह तक, बारह तक आ गए, यहाँ बारह मिला, यहाँ तक पहुँच गए। अब बीस से तीस न है, बीस से तीस, तो इधर से भी इसको भी उठाना है बारह तक और दोनों को मिला देना है बारह तक। ये एक ही में है, ये अलग नहीं, आपको लग रहा होगा अलग है, ये एक ही में, ठीक है। उसके बाद तीस से लेके चालीस तक, तो तीस से लेके चालीस तक बीस तक, यानी तीस से लेके चालीस तक, तीस तो इतना बनिए गया, इसको और ऊपर लेके जाओ, कहाँ तक लेके जाना है, लेके जाइए बीस तक, तीस से लेके चालीस, तो ये तो तीस है, चालीस को भी ऐसे ही ऊपर तक लेके जाना है, कहाँ तक, अरे बारंबारता बीस है, बीस तक इसको उठा के लेके जाओ, बीस तक, और यहाँ पे लाके मिला दीजिए, हो गया बीस। चालीस से पचास तक दस है, तो चालीस से तो शुरू हुआ है, यहाँ से दस ऐसे करके मिला दो, पचास पे ला के मिला दीजिए। अब पचास से लेके साठ तक कितना, पचास से साठ छः है, तो छः यहाँ कहीं होगा, पचास से लेके साठ हो गया छः, बन गया। एक चीज़ ध्यान देना, हम इसी में बता दे रहे हैं, अगर आयत चित्र कह रहे हैं तो इतने निकाल के छोड़ दो, बन गया। अगर आयत चित्र बोल रहे हैं तो इतने बना के छोड़ दीजिए, हिसाब सॉल्व हो चुका है। लेकिन अगर आयत चित्र के साथ साथ, अगर आयत चित्र कह रहा है तो इतने छोड़ दो, लेकिन अगर कहे कि आयत चित्र के साथ साथ आप बारंबारता बहुभुज भी बनाइए, अगर कहे तब कि बारंबारता बहुभुज बनाए तो उसको भी देख लो, अगर ऐसा कहे तब।
ऐसे ही हिसाब सॉल्व हो चुका है। तो बारंबारता बहुभुज के लिए यहाँ बीचों बीच में एक बिंदु मिलाना, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और सबको फ्री हैंड से मिला देना। अगर फ्री हैंड से नहीं भी मिलाना, चलो चाहो तो जीरो से स्टार्ट करो, नहीं चाहो तो नहीं स्टार्ट करो, यहीं से स्टार्ट करो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से इसको मिला दिए, इसको मिला दिए, इस बिंदु से इसको मिला दिए। इसको जीरो पे भी ले जा सकते हैं क्योंकि स्टार्टिंग तो सबका जीरो से ना, dot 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 dot, starting सबका जीरो से। इसको फिर यहाँ से मिला देंगे और इसको फिर यहाँ मिला देंगे और इसको जहाँ तक लेके जाना है लेके जाएंगे। अगर कहेगा तब, अगर कहेगा कि बारंबारता बहुभुज बनाओ तब बनाना है इसे, जो ग्रीन पेन से लिखे। और बाद में मान लो कि बारंबारता बहुभुज कही रहा है, तो अगर बारंबारता बहुभुज नहीं कह रहा है तो काहे झूठ मूठ के अपना मेहनत कराएंगे, मतलब मेहनत काहे लेके, मतलब बेकार तो नहीं बोले कि मेहनत बेकार होगा, लेकिन फालतू काहे करेंगे। जहाँ बारंबारता बहुभुज कहेगा वहाँ निकालेंगे, वो आयत चित्र कहे तो उतने बना के छोड़ना है जैसे हम पहले में बताएं ये वाला। लेकिन अगर बारंबारता बहुभुज भी बोले तो इतना करो। कभी कभी ऐसा रहता है कि सिर्फ बारंबारता बहुभुज कहेगा बिना आयत चित्र के, तो आयत चित्र बनाने नहीं था। जरा दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, क्लास इंटरवल कितना सेम है, एकदम सेम क्वेश्चन में रिपीट हुआ है, सिर्फ बारंबारता चेंज होगा। तो यहाँ से दूसरा नंबर में भी क्लास इंटरवल यही रहेगा, तो क्लास इंटरवल यही रहने देते हैं, बदलेगा बारंबारता, और बारंबारता भी हाईएस्ट बीस तक जाएगा, ये सब चेंज हो जाएगा, ये नहीं रहेगा। मान लो कि हम जीरो से लेके दस तक के फ्रीक्वेंसी आठ कर दिए और दस से लेके बीस की फ्रीक्वेंसी, बीस से तीस की फ्रीक्वेंसी और तीस से चालीस की फ्रीक्वेंसी और चालीस से पचास की फ्रीक्वेंसी दस और पचास से साठ की फ्रीक्वेंसी छः, और कहे इसका बारंबारता बहुभुज बनाओ। चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए पहले तो जीरो से लेके दस तक कहाँ है बारंबारता आठ, तो ये तो खैर ठीक है, जीरो से ये तो चलिए रहा है, दस तक लेके चलिए इसको, कहाँ तक लेके जाना आठ तक, तो आठ तक मिला दो, हो गया। फिर दस से लेके बीस, देखो दस से लेके बीस कहाँ तक, दस तक, तो दस से बीस की बारंबारता, तो ये थोड़ा सा ऊपर उठेगा दस तक, यहाँ इधर बीस है तो ये भी थोड़ा सा ऊपर उठेगा, यहाँ से इन दोनों को मिला दो यहाँ तक, 20 से लेके 30 तक 16 है, तो 20 से तो खैर जैसे स्टार्ट होगा, 16 तक जाना, तो 16 तक आ गए। और कह रहे हैं 20 से 30, तो 30 यहाँ पर भी रखो और इसको 16 तक लेके जाओ, और यहाँ से यहाँ दोनों को मिला दो, 16 हाईएस्ट है ये वाला। इसमें फिर कह रहा है 30 से लेके 40 तक, तो 30 से लेके 40 तक, तो 30 तो यही है, इतना बन ले, इसको और ऊपर लेके जाइए 20 तक बस, और 40 तक, 30 से लेके 40 तक, तो 40 ही हो गया, उतना नहीं जा रहे तो इसको ऊपर लेके जाओ, क्योंकि लेके जाना है ना भाई। 30 से 40 तक, तो 30 से लेके 40 वर्ग अंतराल हो गया, और ये जो लेके जा रही बारंबारता है कहाँ तक, 20 तक, तो ये हो गया 20 तक। 40 से लेके 50, तो 40 से तेजी स्टार्ट होगा 50 तक, तो पहले 40 कहाँ तक जाएगा, 10, 10 dot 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 dot, यही तक खत्म हो गया। अब 50, ठीक, फिर 50 से लेके 60, 6, तो 50 से लेके 60 6, 6 मतलब यहाँ हो गया। बस इतने करना है। अगर आयत चित्र बोले तो इतने बनाकर छोड़ देना, हिसाब बन गया। देखो आयत चित्र अगर बोले तो इतने छोड़ देना, अगर वो कह दे कि आयत चित्र में ही आप बारंबारता बहुभुज बनाइए तो क्या करेंगे, तो देखो अगर कह दे, इसी में कह दे कि आयत चित्र है और एकरे में बारंबारता बहुभुज बनाओ, देखो अगर अलग से कहेगा कि बारंबारता बहुभुज बनाओ तो भी बताएंगे, तब तो आपको फिर ये आयत चित्र बनने की जरूरत नहीं। लेकिन आयत चित्र बनाए हैं और उसी में कह रहा है कि आयतीय चित्र में आप बारंबारता बहुभुज बनाइए उसी में, तो आसान है थोड़ा सा। क्या करना, यहाँ पे मिडिल पॉइंट, यहाँ पर मिडिल पॉइंट, यहाँ पर मिडिल पॉइंट, मतलब बीच वाला बिंदु, और सबको मिला दो, इसको इसको मिला दो, इसको इससे मिला दो, इसको इससे मिला दो, फिर इसको इससे मिला दो, इसको इससे मिला दो, फिर डॉट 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 जहाँ तक लेके जाए, और शुरुआती में भी इनिशियली इसको जीरो से मिला दो, dot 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 dot, हो गया। <clears throat> ये जो ग्रीन पेन से आप देख रहे हैं ना, इसको बोलते हैं बारंबारता बहुभुज। अगर क्वेश्चन में कहेगा कि बारंबारता बहुभुज बनाओ तब, और अगर नहीं कहता है बारंबारता बहुभुज बनाओ तो सिर्फ आयत चित्र बना के छोड़ दो। अगर वो कह रहा है कि बारंबारता बहुभुज बनाइए तो बनाइए, और कहेगा सिर्फ बारंबारता बहुभुज। कभी कभी ऐसा भी होता है कि क्वेश्चन में लिख देगा कि आयत चित्र बनाए बिना, आयत चित्र बनाना नहीं और उसके बिना आपको बारंबारता बहुभुज बनाना है, तो थोड़ा सा दिक्कत लगता है। होता क्या है ना कि वहाँ पे सिर्फ बिंदु रखना होता है, सिर्फ बिंदु। जैसे ये सब जो देख रहे हो ना, ये सब नहीं रहेगा। अगर ऐसा कह दे कि आपको आयत चित्र नहीं बनाना और बिना आयत चित्र के बारंबारता बहुभुज बनाना, तो ये सब जो देख रहे थे बिल्डिंग, ये सब बिल्डिंग फिर आपको नहीं दिखेगा, ये सब नहीं दिखेगा। तो कैसे बनेगा सर? फिर इसके इसके बीच में यहाँ पर एक बिंदु देंगे, इसके इसके बीच में एक बिंदु देंगे, यहाँ से यहाँ के बीच में एक बिंदु देंगे, उन सब बिंदुओं को मिला देते, वो भी हम बताएंगे। फिलहाल तो आयत चित्र के साथ में बारंबारता बहुभुज सीख लो। Question number third, class interval. Frequency, class interval zero से लेके पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से लेके पच्चीस, पच्चीस से लेके तीस, तीस से लेके पैंतीस। बारंबारता पाँच, आठ, बारह, सोलह, बीस, बारह और चार। देखो यहाँ भी आया चित्र ही बनाना है।
वर्ग चिन्ह हाईएस्ट कितना चल रहा है? पैंतीस। तो स्टार्ट करो जीरो और ज़्यादा बड़ा नहीं, पाँच, पाँच का दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच एक बीस, पाँच पचे पच्चीस, पाँच छक तीस और पाँच सते पैंतीस। ज़्यादा बड़ा नहीं लिखे गए। बारंबारता कितना हाईएस्ट, तो हाईएस्ट बीस है, तो वही सब कहानी। दो का दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो छके आठ, दो पचे दस, दो छक बारह। बराबर दूरी पे होना चाहिए। स्केल से नाप के लिखोगे ज़्यादा अच्छा है। हम थोड़ा सा आगे पीछे बना दे रहे हैं। चौदह, डिस्टेंस बराबर होना चाहिए, जीरो से दो, नाप नाप कर, सोलह, अठारह, बीस। अब पहले है <clears throat> जीरो से पाँच, कितना है बारंबारता? पाँच। तो जीरो से पाँच, जीरो से ही स्टार्ट कर दो। अब पाँच तक जाना है तो चार और छः के बीच में जाता है कहीं पाँच, इसको मिला दीजिए, जीरो से लेके पाँच तक हो गया। उसके बाद पाँच से लेके दस तक, तो पाँच से ही शुरू करना है आठ तक, तो थोड़ा सा ऊपर लेके जा, डॉट डॉट, कहाँ तक मिलाना है? पाँच से लेके दस तक, दस तक हो गया। उसके बाद है दस से लेके पंद्रह तक, तो दस से ही शुरू करना और दस से लेके जो पंद्रह तक है ये वाला, दस से पंद्रह, तो दस से शुरू हुआ, बारंबारता कितना है? बारह, तो इसको थोड़ा सा ऊपर लेके जाओ बारह तक, यहाँ तक। अभी कहाँ तक जाएगा? तो दस से लेके पंद्रह तक, यानी इसको पंद्रह तक लेके जाना हो गया। फिर पंद्रह से बीस, तो पंद्रह से बीस की देखो ये जो नीचे वाला लिख रहे हैं ना, इसको बोलते हैं वर्ग अंतराल, यह है वर्ग अंतराल। इधर जो लिखते हैं ना इसको बोला जाता है बारंबारता। एक बार देख लो आराम से, एक बार देख लीजिए, क्योंकि लिखते वक्त हो सकता है आपको पता नहीं चल रहा हो तो हम हट गए। नीचे वर्ग अंतराल है और जो खड़ा है ना वो है बारंबारता। पंद्रह से बीस की बारंबारता, तो पंद्रह से बीस की बारंबारता सोलह, मतलब, मतलब इसको और ऊपर लेके जाओ सोलह तक, सोलह तक, बीस तक। पंद्रह से बीस की बारंबारता तो ऊपर उठा के देख लो सोलह तक गया। फिर बीस से लेके पच्चीस तक, बीस, बीस से लेके जो पच्चीस वर्ग अंतराल है उसका बारंबारता है बीस, तो इसको ऊपर लेके जाइए बीस तक, हो गया। फिर 25 से लेके 30, तो 25 से लेके 30 की बारंबारता 12 है, यानी कहीं यहाँ पर होगा। हम्म। फिर 30 से 35, तो 30 से 35 की बारंबारता 4, 4 मतलब यहीं कहीं होगा। सीमाने में देख लूँ, डॉट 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 डॉट, ये वाला हो गया, हो गया। इतना बनाकर अगर छोड़ देते हो ना, अगर इतने पर रहने देते हैं तो ये कहलाएगा आयत चित्र। अगर सिर्फ आयत चित्र कहे तो बार बार हम कह रहे हैं कितने करना है, और अगर कहे कि आयत चित्र के साथ साथ आप बारंबारता बहुभुज भी बनाइए तो फिर वही जैसे हम पहले बता रहे थे, देखो क्या करना है। अगर कहे तब यहाँ बिंदु, यहाँ पर बिंदु, यहाँ पर बिंदु, बीच बीच में बिंदु देना है, वर्ग अंतराल के बीचों बीच में, जैसे 15 और 20 है ना, इसके बीचों बीच में, और सबको मिला देना है फ्री हैंड से। बाकी लास्ट में डॉट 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 जहाँ तक लेके जाना है इसको लेके जाइए, इसको डॉट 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 मिला दीजिए। अगर मिलाते हैं, अगर इस तरह से मिलाते हैं तो हम कहेंगे बारंबारता बहुभुज है और आयत चित्र के साथ में है। लेकिन अगर बिना आयत चित्र के बनाते हैं तो ठीक है, बिना आयत चित्र का बारंबारता बहुभुज हो जाएगा। तो आज का क्लास है तो बताने के और भी ऐसा नहीं कि पूरा हो गया है, लेकिन सेम चीज़ है, ठीक है। देखो तीन को क्वेश्चन अगर बता दिए तो समझो कि कोई दिक्कत नहीं है, बन जाएगा फिर किसी भी तरह से रहे। एक दो क्वेश्चन वो बता देंगे जिसमें सिर्फ बारंबारता बहुभुज बनाना होगा, सिर्फ बारंबारता बहुभुज मतलब बिना आयत चित्र के रहेगा, तो बिना आयत चित्र के बारंबारता बहुभुज कैसे बनाएंगे अब उसको हम कल बता देंगे, आज यहीं तक। जैसा कि हम हमेशा जब से सांख्यिकी पढ़ा रहे हैं तब से एक क्लास में एक ही टॉपिक लेवे करते हैं, बस एक टॉपिक लाएं, एक क्लास हुआ, कहानी आपका ख़त्म। कभी किसी को अगर अलग से आयत चित्र देखना है तो उसको एक ही वीडियो में भगा भगा के खोजने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए एक वीडियो सेपरेट है, उसमें सिर्फ आयत चित्र के बारे में बताया गया, देख लीजिए। कल बहुभुज के बारे में बताएंगे, बारंबारता बहुभुज, उसमें सिर्फ बारंबारता बहुभुज रहेगा, वो भी बिना आयत चित्र के। आयत चित्र के साथ है बारंबारता बहुभुज कैसे बनता है तो हम बताइए दिए। कल जो बताएंगे वो बिना आयत चित्र के रहेगा, उसमें आयत चित्र वाला नहीं रहेगा।
तो ठीक है, क्लास को जाते जाते लाइक करके जाइएगा। मिलते हैं फिर कल, आज के लिए धन्यवाद।